नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? सब बढ़िया? गुड। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सर्दियों में हर घर में बनने वाली इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने वाली शक्कर और गोंद से बनी हुई पिन्नी। तो इसे एक या दो पिन्नी आप दूध के साथ सुबह सुबह खा लें तो आपका पूरा दिन भर आप बिल्कुल ही स्वस्थ रहेंगे, चुस्त दुरुस्त रहेंगे। तो करें स्टार्ट। इसमें चॉइस आपके ऊपर है कि आप इसमें कौन-कौन से dryfruit डालना चाहते हैं। आप dryfruit कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने एक कटोरी अखरोट, ये गोंद है वाइट कलर की शाइन करती हुई, इसे हम एडिबल गम भी कहते हैं। ये जिसके कमर में दर्द रहता है उसके लिए बहुत अच्छी होती है। तरबूज के बीज, मगज और कुछ अखरोट। ये सबसे पहले हम तेल, देसी घी डालेंगे कढ़ाई में और जो एडिबल गम है, गोंद है, उसको भूनेंगे। मतलब उसको घी में फ्राई करना है एक तरह से। ये ऐसे बिल्कुल पॉपअप हो जाएगी वाइट कलर की बिल्कुल। जब ये हाथ से टूटने लग जाए तो मतलब हमारा जो है ये फूल गई है और अच्छे से पक गई। उसके बाद उसी तेल में हम ड्राई फ्रूट्स उसको रोस्ट कर लेंगे, उसको घी में भून लेंगे हल्के ब्राउन होने तक। और फिर हमने, मैंने दो कटोरी मखाने लिए हैं, उसको हमने घी में अच्छे से ब्राउन होने तक भून लिया। फिर बादाम भी इसी तरह से हमने भून लिए देसी घी में। तो इस तरह से हमने सारे अपने ड्राई फ्रूट्स जो है ये सब भून के रख लिए। तो हड्डियों का दर्द हो, पुराना दर्द हो, सर्दियों में ये जो हमारी dryfruit वाली पिन्नी, गोंद वाली पिन्नी खाने से सब सही, सब ठीक हो जाता। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। फिर हमने जो dryfruit उसको पीस लिया।
हमने dryfruit को दरदरा ही पीसना है।
फिर हमने 250 ग्राम घी लिया, ये सब घी जो है थोड़ा उसको मेल्ट कर लिया। उसके बाद हम इसमें चार कटोरी आटा डालेंगे। चार कटोरी आटा और फिर इसको धीरे धीरे भूनेंगे हम। आप घी जो है अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको हमने धीरे धीरे अच्छे से भूनना है धीमी आंच पे।
इसकी जो गुठलियाँ उसको तोड़ते रहना है हमने। ये देखिए, ऐसे करके हम गुठलियों को तोड़ते रहेंगे। अगर आपको लगे तो आप थोड़ा सा इसमें घी और ऐड कर सकते हैं। और धीरे धीरे आपको खुशबू आनी स्टार्ट हो जाएगी। कम से कम पन, बीस मिनट के करीब इसको हमने भूना है। और फिर इसमें मैंने शक्कर डाल दी और थोड़ी सी देसी खंड डाली है। और जो हमने ड्राई फ्रूट पीस के रखे थे वो सारे इसमें ऐड कर दिए। और ये देखिए, तो मैंने बच्चों को काम पे लगा दिया और वो अच्छे से लड्डू बना रहे हैं उसके। तो इस तरह से आप लड्डू बना के इसको रख सकते हैं। ये अभी हल्का सा मतलब गरम गरम में ही बनाने हैं इसे। अगर ये ठंडा हो जाएगा तो ये बनेंगे नहीं। आप इसको ऐसे भी खा सकते हो, चूरमा की तरह भी ऐसे रख सकते हो या फिर लड्डू बना सकते हो, जैसे आपका मन करे। तो एक बार आप ज़रूर ये खा के देखिए, ये हेल्दी गोंद के dryfruit के Laddu.